लेडीज बाइक वाला, एक्शन वाला, स्टूडेंट्स वाला, जोहर्स का कॉलेज इतना रियलिटी से मैच करता कॉलेज देखा नहीं साला। कितने रीमिक्स और बनाने वाले हो भला, स्क्रिप्ट पे तो आपने है डाल दी फूलों की माला, क्योंकि जो स्क्रिप्ट लिखने के लिए चाहिए उस पे लगाया ताला। दिमाग वाला ब्रेन। बूम गाइस, क्या चल रहा है? आज की video student of the year 2, A K SOTY 2, A K stuntman of the year 2, A K shit of the year 2 के बारे में है। मतलब अगर इंडिया में थोड़ी बहुत किसी मूवी ने अच्छी कमाई कर ली तो उसका सीक्वल तो बनाना ही बनाना है। जब से इस मूवी का पार्ट वन देखा है मुझे रात को नाइटमेयर्स आते हैं जिनके अंदर इश्क वाला लव गाना चलता है। और इस मूवी के पार्ट टू का ट्रेलर देखकर तो ऐसा लगता है कि ओलंपिक्स का ट्रेलर चल रहा है। ये मूवी का ट्रेलर है सही में। तो शुरू करें।
Good morning!
Remember Munna भाई?
Good morning, Mumbai.
ये वो नहीं है, हो भी नहीं सकती।
Student!
Calm down my boy, मुझे ये बताओ कि इस कॉलेज की एडमिशन फीस क्या है। भाई इस कॉलेज में सब कुछ है। एक बड़ा स्टेडियम चेक, नाचने के लिए बड़ा स्टेज जिसके पीछे फॉर्मूले लिखे हों चेक, बच्चे जहां मर्जी गाना गा के डांस कर सकते हैं चेक, डांस करते वक्त आपको बैकग्राउंड डांसर्स भी मिलते हैं चेक, आईपीएल वाली चीयर लीडर्स चेक, जब मर्जी जहां मर्जी पार्टी करो चेक, दुनिया की सारी स्पोर्ट्स खिलाते हैं चेक, और सबसे बड़ी बात पढ़ाई कंपलसरी नहीं है। मुझे तो ऐसे ही कॉलेज में एडमिशन चाहिए भाई जिसमें studying, project submission, paper writing, placement prepping, lab work कुछ करना नहीं पड़ता।
Etc.
बस टेंशन है तो अपने क्रश की, ओलंपिक गियर की और टॉमी हिलफिगर की। बैकग्राउंड में साइंस के फॉर्मूले हैं, but we are crazy, relax, flirt, ये कब से साइंस के फॉर्मूले बन गए? स्मिथ भाई आप तो यहाँ पर भी आ गए।
Yeah. Oh, that's hot. That's hot.
Students गाड़ी को कैंपस के अंदर ही घुमा रहे हैं। वाह, मार्वल और डीसी एक साथ, क्या मजाक है ये। ये मूवी उन लोगों के लिए है जो एंड गेम देखते हुए बोल रहे थे कि सुपरमैन और बैटमैन इनकी हेल्प करने क्यों नहीं आ रहे, वो कहाँ पर हैं? इस मूवी का एक डायलॉग है कि लाइफ एक मैदान है तो उसे दो हिस्सों में डिवाइड कर दो, एक में सपने दूसरे में असलियत। Explains everything. अगर ऐसा करे तो ये पूरी की पूरी मूवी एक सपना बन के रह जाएगी, एक बुरा सपना। इस शॉट को देखकर ऐसा लगता है कि ये लोग अभी भी टाइगर को पकड़ सकते हैं, पर वो पकड़ेंगे नहीं क्योंकि उसका मेन रोल है। आप लोगों को सही में कॉलेज का नाम बताने की जरूरत नहीं है, इससे करण जौहर मूवी तो इतना तो हम गेस कर सकते हैं। Saint Joseph, Saint Paul's, Saint Xavier, Saint Andrews, Saint Thomas, Saint Mary's, यहाँ सेंट टेरेसा, इनमें से कोई फैंसी कॉलेज होगा ये तो पता ही है। इधर हम लोग हैं जो पूरे दिन में कुछ खास कर लें तो बहुत बड़ी बात है। और इस मूवी का जो हीरो है वो तो पूरे साल को अपना बनाना चाहता है। मैं आपको बता ही देता हूँ कि इस मूवी में होने क्या वाला है। नाच गाना, थोड़ा प्यार, फिर इसको कॉलेज से निकालेंगे, नाच गाना, फिर प्यार, फिर कुछ घिसा पिटा ड्रामा, कंपटीशन और खत्म। ये एक फोटो है जिसमें दिखाया गया है कि ट्रेलर में टाइगर कितनी बार हवा में उड़ा है, जो कि एक्चुअली 27 बार है। तो आप मूवी में तो समझ लीजिए कि टाइगर जमीन पे आने ही नहीं वाला है, क्योंकि मुझे तो ट्रेलर में वो सीन्स ढूंढना मुश्किल हो रहा था जिसमें टाइगर जमीन पर है। अगर मूवी के ट्रेलर में ही हीरो 27 बार हवा में उड़ रहा है तो कम से कम 27 सीन्स तो बनते हैं इस बात के। ओ भाई एब्स, पहले देखकर खुशी होती थी कि एक्टर जिनका मेन रोल है उनके एब्स हैं, पर अब तो भाई जब भी देखता हूँ मूवी जिनका मेन रोल होता है उनके एब्स होते ही हैं। अब तो तब हैरानी होती है जब किसी मेल एक्टर का मेन रोल हो और उसके एब्स ना हो। दी एंड। वाओ, मूवी की एंडिंग तो ट्रेलर में ही हो गई। क्या कमाल की मूवी थी। लोगों को तो ट्रेलर देख के पता लग गया होगा कि STUDENT OF THE YEAR जीतने कौन वाला है। ये गेम ऑफ थ्रोन्स थोड़ी है जिसमें बहुत सारे कैरेक्टर हैं जो दुनिया की मोस्ट अनकंफर्टेबल चेयर पे बैठना चाहते हैं। If you are really interested in watching this movie then don't watch the trailer because it's such a good trailer. आपको मूवी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये लड़की इस लड़के की बाइक को पिंक कलर से पेंट कर देती है क्योंकि पिंक कलर पे सिर्फ लड़कियों का हक है। You guys know right?
It is known. It is known.
इस शॉट में जब टाइगर रस्सी को खींच रहा है तब उसके रस्सी पेट पर बंधी नहीं हुई, पर कैमरा एंगल चेंज होते ही रस्सी उसके पेट पर बंधी हुई है। जादू। This guy is savage. सभी लोग हर्ष का जोक सुन के हंस रहे हैं, पर ये बंदा नहीं हंस रहा क्योंकि इसको जोक पसंद नहीं आया। अगर पसंद नहीं आया तो नहीं आया, जितने मर्जी पैसे दे दो ये बंदा नहीं हंसने वाला। STUDENT OF THE YEAR 1 में दो लड़के एक लड़की के पीछे पड़े हैं। The second one has to be two girls fighting over one guy. Yup, makes sense. इसको देखने के बाद अपने जैकी भाई भी अपने इमोशंस कंट्रोल नहीं कर पाए।
कौन लिखा है लस्सी बेंचो मेरे सामने लाओ।
पर चाहे दो लड़कियां लड़के के पीछे हो या दो लड़के एक लड़की के पीछे, STUDENT OF THE YEAR competition तो लड़कों को ही जीतना है। गर्ल्स तो अपने एफ्स के साथ बिजी हैं, फैशन, फ्रेंडशिप और फीलिंग्स। नहीं नहीं, फैमिली नहीं, क्योंकि एक बार कॉलेज में एडमिशन हो जाए उसके बाद मम्मी पापा किसको याद रहते हैं? एनीवन? ना, मुझे अभी तक नहीं पता लगा कि इस मूवी में कॉलेज दिखा रहे हैं या स्कूल, क्योंकि STUDENT OF THE YEAR 1 में तो बताया था मूवी में कि वो कॉलेज में है, और STUDENT OF THE YEAR 2 के ट्रेलर में भी इंडिकेट कर रहे हैं कि ये कॉलेज ही है। तो स्टूडेंट्स ने कॉलेज में यूनिफॉर्म क्यों डाली हुई है? अगर आपने STUDENT OF THE YEAR 1 देखी है तो आपको पता ही होगा कि जब स्टूडेंट्स की मर्जी होती है तब ये यूनिफॉर्म डाल के चले जाते हैं, और जब इनकी मर्जी नहीं होती तब ये नहीं डालते हैं। मतलब क्या चल रहा है ये? जब इस मूवी की शूटिंग चल रही थी तब इंडिया की मार्केट में रेड बुल आना बंद हो गई थी। मुझे रेड बुल मिल नहीं रही थी, मैं बहुत परेशान था। पर ट्रेलर रिलीज होने के बाद मुझे पता चला कि इंडिया के सारे रेड बुल तो टाइगर भाई पी रहे थे। उड़ता ही फिरूं मैं हवाओं में कहीं। टाइगर भाई ने लगता है कि आज ब्रेकफास्ट में मूली के पराठे खाए हैं, लेग स्प्लिट्स ही करी जा रहे हैं। अब ये क्या है भाई? अगर इस सीन को ध्यान से देखें तो इस सीन में सब कुछ गलत है। टाइगर जो पूरे ट्रेलर में उड़ रहा है वो इस सीन में उड़ ही नहीं रहा है, जबकि बाकी लोग उड़ रहे हैं। ये कैसे हो सकता है? रेड बुल के साइड इफेक्ट्स? ये वाइल्ड स्टोन की एड बन सकती है।
I'll just see you downstairs, Kunal.
लोग तो नोटिस करेंगे। वाइल्डस्टोन।
इस मूवी में हर्ष और तारा को बॉलीवुड में डेब्यू करने का मौका मिला है, तो मैं एक सीन कम कर रहा हूँ। सभी इस लड़की को ऐसे घूर रहे हैं जैसे उन्होंने लाइफ में कभी लड़की नहीं देखी है। टाइगर को ओलंपिक गेम्स में भेजो, हीरो पहले मार खाएगा क्लीशे, हीरो बाद में पीटेगा क्लीशे। इस शॉट से पहले इस कार के आसपास कितने लोग खड़े थे, वो लोग कहाँ पर गए? कॉलेज के स्टूडेंट्स देखो कितने वेले हैं, सभी के सभी यहाँ पर खड़े हुए हैं। जो लोग राइट साइड पे खड़े हैं उन लोगों को तो अच्छे कपड़े भी नहीं मिले, जो बचे थे वो बेचारों ने डाल दिए। सभी ने ब्लू कपड़े एक जैसे डाले हुए हैं। इसको कॉलेज से निकाल दिया, बढ़िया किया, मेरी एडमिशन कर दो भाई। और इस मूवी में ऐसे पंचेस और लातें मारी गई हैं जो आपको देख के पता लग रहा है कि वो उसको टच भी नहीं हो रहे। और इस सीन में टाइगर की लात मुश्किल से इन लोगों को मामूली सा टच होती है और ये सारे के सारे गिर जाते हैं जैसे इनको बहुत जोर से पड़ी हो। अले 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 threesome.
I still love him, and guess what? So do I.
You know what? So do I. Hmm, ये कब से चला आ रहा है करण जौहर की मूवीज में, दो लोगों को एक से प्यार हो जाता है। तो आप लोगों को पता लग ही गया हो कि जब दो के साथ एक फ्री होता है तो सबसे पहले शोरूम के अंदर किसकी एंट्री होती है। हम्म, ये एक ऐसा कॉलेज है जिसमें स्टूडेंट्स को प्यार के अलावा कोई टेंशन नहीं है। एडमिशन ओपन 2019। ओ भाई मुझे भी करवानी है एडमिशन। दो मिनट की साइलेंस उन लोगों के लिए जिनको ये मूवी देखकर विश्वास हो गया होगा कि कॉलेज लाइफ ऐसी ही होती है। मुझे अभी दुख है कि इन लोगों ने इस टट्टी का सीक्वल बनाया, पर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलना एट Bollywood Sins. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज सब्सक्राइब करके घंटा दबा दो और प्लीज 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 इसे शेयर करना मत भूलना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।
Don't worry, buddy. You're doing fine.
Hey, Patrick.